तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2018 में आई मूवी October को। इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 7.5 आउट ऑफ 10, जो कि काफी कम है, क्योंकि जितनी अच्छी मूवी है उस हिसाब से इसकी रेटिंग कम से कम 9 तो होनी ही चाहिए थी। मैं मूवी को एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर से लिखे सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे। और जिन्होंने सब्सक्राइब करा हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग ऐसे ही चैनल से जुड़े रहिए, मैं आपके लिए वीडियोस लाता रहूंगा। अगर आप मेरे थोड़ा और करीब आना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मूवी की शुरुआत में हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम शिवली होता है और वह एक फाइव स्टार होटल में इंटर्नशिप करके सारे काम को सीख रही होती है। शिवली काफी रिस्पॉन्सिबल लड़की थी और अपने काम को काफी परफेक्टली करती थी और उसे अपनी लाइफ के गोल्स क्लियर थे कि उसे क्या करना है। फिर हम एक लड़के को देखते हैं जिसका नाम दानिश होता है, जिसे लोग डैन कहकर भी पुकारते थे और वह शिवली से बिल्कुल ही उलट था। उसे जो भी काम दिया जाता था वो एकदम उसका उलट ही करता था और चीजें सुधारने के बजाय बिगाड़ता ज्यादा था। एक तरह से वो एकदम इमेच्योर, इरिस्पॉन्सिबल और अपनी बॉस की कोई भी बात ना मानने वाला लड़का था और वो अपने लोगों को एज ए ग्रांटेड लेकर ही चलता था। सिंपल भाषा में समझे तो वो किसी भी चीज को लेकर सीरियस नहीं था और आए दिन कुछ ना कुछ गड़बड़ करता रहता था, जिसकी वजह से हर दिन उसे अपने बॉस से डांट खानी पड़ती थी, लेकिन फिर भी उसकी आदतें नहीं बदलती थी। डैन की अक्सर अपने ही साथ काम कर रहे लोगों से लड़ाई होती रहती थी, इसलिए उसके ज्यादा दोस्त नहीं थे, लेकिन उसके दो दोस्त थे जो कि उसके हर कदम पर मदद करते थे। शिवली और डैन के बीच ज्यादा बातचीत नहीं होती थी, बस जब आमने सामने मिल जाए तो हाय हेलो हो जाता था और दोस्ती तक ही बातें सीमित थी। जितने भी लड़के लड़कियां होटल में इंटर्नशिप या ट्रेनिंग पर थे वो अक्सर होटल से दारू और खाना चुरा कर होटल की बालकनी में पार्टी किया करते थे। तो ऐसे ही न्यू ईयर की रात सभी लोग होटल की चौथी मंजिल पर बनी छत पर पार्टी कर रहे होते हैं और सभी लोग नशे में धुत काफी एंजॉय कर रहे होते हैं। वहीं पर शिवली भी मौजूद होती है जो कि दारू नहीं पीती थी, तो वो अपना आराम से पार्टी एंजॉय कर रही होती है। शिवली देखती है कि डैन वहां पर मौजूद नहीं था, तो वो उसके बारे में पूछते हुए छत की बालकनी में बैठने लग जाती है, लेकिन बाउंड्री में ओस पड़े होने की वजह से उसका हाथ फिसल जाता है और वो अचानक से चौथी मंजिल से नीचे गिर जाती है। जब मैं ये मूवी देख रहा था तो इस सीन के पहले तक तो सब कुछ नॉर्मल लग रहा था और ऐसा फील हो रहा था कि शायद हमेशा जो बॉलीवुड मूवीज में होता है वैसे ही पहले दोस्ती होगी फिर प्यार हो जाएगा। लेकिन इस सीन को जब मैंने देखा तो एकदम शॉक हो गया, क्योंकि ये मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसा कुछ अचानक से हो जाएगा। शिवली को जल्दी से हॉस्पिटल ले जाया जाता है और उसका इलाज शुरू हो जाता है, लेकिन वो इतनी ऊंचाई से गिरी थी कि किसी को भी उम्मीद नहीं थी कि वो बच पाएगी।
अब वहाँ पर शिवली की फैमिली आ जाती है जो कि इस हादसे से काफी परेशान थी और प्रार्थना कर रही थी कि शिवली कैसे भी बच जाए। डॉक्टर शिवली की फैमिली को बताता है कि वो बच तो गई है, लेकिन अभी वो डीप कोमा में है और हमें नहीं पता कि वो उससे कब बाहर निकल पाएगी और उस सिचुएशन से निकल पाना काफी मुश्किल होता है। तो अब हम बस उम्मीद ही कर सकते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि डैन एकदम गैर जिम्मेदार इंसान था, तो उसके दोस्तों ने उसे कॉल करके ये बात बताने की कोशिश करी थी, लेकिन उसने कॉल ही नहीं उठाया था। तो जब डैन वापस आता है तो ये खबर जानकर काफी दुखी होता है कि उसके दोस्त के साथ ऐसा हादसा हो गया। वो शिवली को देखने के लिए हॉस्पिटल जाता है और जब वो उसकी हालत देखता है तो वो कुछ भी नहीं कह पाता, बस उसे देखता ही रह जाता है, क्योंकि उसकी हालत इतनी खराब हो चुकी थी कि बस मशीन के बलबूते ही जिंदा थी। तो डैन उसे बस देखकर वापस चला जाता है। अब जो हादसा हुआ था उसके बाद से किसी का भी काम में मन नहीं लग रहा था, लेकिन काम तो करना ही था और शिवली किसी की इतना ज्यादा क्लोज नहीं थी। बस ऐसा था कि हमारा कोई क्लासमेट हो जिससे कि नॉर्मल बातचीत होती हो और उसका एक्सीडेंट हो गया हो, तो बस उतना ही कनेक्शन उन सबके बीच था। उसी कनेक्शन के चलते डैन और उसके दोस्त शिवली को देखने के लिए जाते थे, लेकिन शिवली की हालत में कुछ खासा बदलाव नहीं आ रहा था। अब शिवली को उसी हालत में रहते दो महीने बीत जाते हैं, लेकिन फिर भी कोई चेंजेस दिखाई नहीं पड़ते। लेकिन डॉक्टर कहता है कि अभी हमें शिवली को थोड़ा और समय देना चाहिए ताकि वो खुद से खुद को रिकवर कर सके। शिवली की फैमिली में बस उसकी माँ, एक भाई और एक बहन ही थे और पिताजी नहीं थे। शिवली की माँ कॉलेज में प्रोफेसर थी और घर की एक लौती थी जो कमाने वाली थी। तो शिवली के चाचा जी इस बात से काफी परेशान थे क्योंकि दिन ब दिन हॉस्पिटल का खर्चा बढ़ता ही जा रहा था। तो वो शिवली की माँ को समझाते हैं कि हमें प्रैक्टिकल होकर कोई फैसला लेना होगा, नहीं तो अगर इसी तरह से चीजें चलती रही तो आगे चलकर दिक्कत हो सकती है। एक तरह से चाचा जी ये कहना चाह रहे थे कि शिवली अब तो ठीक नहीं हो सकती, इसलिए उसका ना रहना ही बेहतर है ताकि वो ज्यादा सफर ना करे और जो फैमिली है वो भी परेशान होकर ना जिए, क्योंकि कोई भी उम्मीद नहीं बची थी कि शिवली कभी होश में आएगी और हॉस्पिटल का खर्चा बढ़ता ही जा रहा था। तो इसी के चलते चाचा जी ये सलाह दे रहे थे, लेकिन माँ को ये उम्मीद थी कि शिवली अब भी ठीक हो सकती है और एक माँ अपने बच्चे को खुद से कभी भी मरने के लिए नहीं छोड़ सकती, इसलिए वो चाचा जी की बात को पूरी तरह से इग्नोर कर देती हैं। एक दिन डैन और उसकी दोस्त ऐसे ही उस हादसे के बारे में बात कर रहे होते हैं। तभी दोस्त बताती है कि उस रात जब शिवली छत से गिरी उससे पहले उसने बोला था कि डैन कहाँ है और उसी के बाद वो नीचे गिर गई। इस बात से डैन काफी उदास हो जाता है कि शिवली के एक्सीडेंट के पहले उसने उसके बारे में पूछा था और अब उसके मन में बार बार ये सवाल रिपीट होने लग जाता है कि आखिर उसने मेरे बारे में क्यों पूछा था और शायद अगर मैं वहाँ होता तो ये हादसा ही ना होता। जो डैन उस वक्त फील कर रहा था वो फीलिंग जायज थी, क्योंकि जब आपके जानने वाले के साथ कुछ हो जाए और उस चीज के होने से पहले उसकी जुबान पर आपका नाम हो तो आपके मन में ये हमेशा खटकता रहेगा कि उसके आखिरी शब्द में मेरा नाम था।
भले ही आपकी उस इंसान से ज्यादा बातें नहीं होती थी, लेकिन वो बात आपके मन में घूमती रहेगी, जो कि उस वक्त ये जानने के बाद डैन के साथ ऐसा हो रहा था। ये बात जानने के बाद उसे काफी बेचैनी सी हो रही थी, तो वो रात में ही शिवली से मिलने के लिए चला जाता है, ये बताने के लिए कि उस रात जब तुमने पूछा था कि डैन कहाँ है तब मैं उस दिन वहाँ था ही नहीं। वो बस इतना कहकर कुछ भी नहीं बोल पाता, क्योंकि शिवली शायद सुन भी रही थी और शायद नहीं भी, तो कुछ कहने या बताने के लिए डैन के पास कुछ भी नहीं था। डैन को ऐसा फील हो रहा था कि शायद शिवली उसे पसंद करती थी या उसके मन में कभी उसको लेकर कुछ रहा होगा, तो ये बात अपनी फ्रेंड से जाकर पूछता है। उसकी फ्रेंड ये क्लियर करती है कि जिस तरह से उसने पूछा था उसमें प्यार या केयरिंग जैसा कुछ भी नहीं था और न ही मेरे और उसके बीच तुम्हें लेकर कभी कोई बात हुई। इन सब बातों को सोचते सोचते डैन को शिवली से धीरे धीरे लगाव होने लगा था। तो अब वो रोज ही शिवली को देखने के लिए जाता था और अपने काम की शिफ्ट खत्म करके हॉस्पिटल में ही रहता था और ये उम्मीद लगाए रहता था कि जब वो ठीक होगी तो वो उसे बताएगा कि उस रात वो कहाँ था और ये भी पूछेगा कि उसने उसके बारे में क्यों पूछा था। डैन का अब सारा ध्यान शिवली के ऊपर ही रहने लगा था और वो हर वक्त हर जगह उसके बारे में ही सोचता रहता था और जरा सा भी टाइम मिलता था तो वो उसको देखने के लिए ही चला जाता था। इस बात को लेकर उसके दोस्त उससे कहते हैं कि उसका अब काम में मन नहीं लग रहा है और हॉस्पिटल आना जाना ज्यादा हो गया है, जो कि ठीक नहीं है, क्योंकि सभी लोग शिवली को अपना नॉर्मल दोस्त ही मानते थे और हफ्ते में एक बार उसे देखने चले जाते थे, लेकिन डैन हर दिन उसे देखने जाता था क्योंकि धीरे धीरे वो उससे इमोशनली भी जुड़ते जा रहा था, जिस बात को लेकर उसके दोस्त थोड़ा सा परेशान थे। अब एक दिन शिवली के चाचा जी उसकी माँ से फिर से वही बातें कर रहे होते हैं कि अब काफी समय हो गया है तो अब हमें डिसीजन लेना ही पड़ेगा, वरना ऐसी हालत में उसे जिंदा रखने का कोई मतलब नहीं है। वहीं पर डैन भी मौजूद होता है तो वो इस बात पर कहता है कि कोई और क्यों फैसला लेगा कि वो जिएगी या नहीं, हमें उससे भी तो पूछना चाहिए कि वो जीना चाहती है या नहीं, और मुझे तो लगता है कि वो मरना नहीं चाहती है। इस बात से शिवली की माँ को और भी साहस मिलता है और वो पूरी हिम्मत बांध लेती है कि अब शिवली की लाइफ खत्म करने के बजाय उसे किसी भी हालत में जिंदा रखेंगी। डैन एक तरह का उनका सपोर्ट सिस्टम बन चुका था और उससे माँ को काफी हिम्मत मिलती थी, क्योंकि जो हालत उस समय हो रखी थी उस टाइम समझ नहीं आता है कि इंसान क्या करे, क्योंकि वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन हो रखी थी जिसमें कि समझना मुश्किल हो रहा था कि जिस इंसान को बचपन से पाला है आज उसे ही मारने के बारे में सोचना पड़ रहा है। अब अगले दिन डैन शिवली के लिए जैस्मीन के फूल लेकर आता है, जिन्हें शिवली भी कहा जाता था, और शिवली को इन फूलों को इकट्ठा करना बहुत पसंद था और ये चीज डैन जानता था, इसलिए वो उसके लिए वो फूल लाया था जो कि उसके बगल में रख देता है। रात में जब नर्स चेकअप के लिए शिवली के पास गई होती है तो वो नोटिस करती है कि शिवली की नाक हल्की हल्की हिल रही है, जिससे कि उसे एहसास होता है कि शायद शिवली को होश आ गया है। अगली सुबह डॉक्टर चेकअप करके बताता है कि ऐसा इन फूलों की वजह से हुआ है और कोमा पेशेंट्स कभी-कभी स्मेल से ऐसा रिएक्ट करते हैं, जो कि बहुत ही कॉमन बात है। भले ही ये कॉमन बात थी, लेकिन जो रिस्पॉन्स शिवली ने दिया था उस वजह से माँ के मन में ये उम्मीद जग गई थी कि शायद आगे चलकर शिवली धीरे धीरे सही हो जाएगी।
अब एक दिन शिवली के लिए कुछ दवाइयाँ चाहिए होती हैं जो कि हॉस्पिटल में नहीं थी, तो नर्स डैन को दवाइयाँ लाने को कहती है। डैन के पास उतने पैसे नहीं थे कि दवाइयाँ खरीद सके, तो वो अपने दोस्तों से पैसे मांगने के लिए जाता है। उसके दोस्त पैसे तो दे देते हैं, लेकिन उनको डैन को लेकर काफी चिंता थी कि वो इतना सब कुछ शिवली के लिए क्यों कर रहा है। अब अगले दिन शिवली के अंदर थोड़ा और बदलाव देखने को मिलता है और अब उसकी आंखें खुल जाती हैं, लेकिन बॉडी अब भी पूरी तरह से रिस्पॉन्स नहीं दे रही थी। शिवली की माँ जब शिवली की आंखों को रिस्पॉन्स देते हुए देखती है तो उनकी आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं, क्योंकि वो एक ऐसा लम्हा था जैसे काफी टाइम बाद कुछ बहुत बड़ी कामयाबी मिली हो। डैन अकेले में शिवली को देखता है और तब वो महसूस करता है कि शिवली को कितनी तकलीफ हो रही होगी कि वो बस आंखें हिलाकर हाँ या ना में जवाब दे रही है और चाहकर भी पूरी बॉडी को नहीं हिला पा रही। उस तकलीफ को महसूस करते हुए पहली बार डैन की आंखों में हमें नमी देखने को मिलती है। अब हम देखते हैं कि डैन का दोस्त जो कि उसका रूम पार्टनर भी था, वो उससे कहता है कि मैं अकेले रूम का खर्चा नहीं उठा सकता और इस महीने का रेंट भी मैंने ही दिया है, तो इसीलिए मैंने दूसरे दोस्त को रूम पार्टनर बनने के लिए कह दिया है। डैन के दोस्त उसे काफी समय से समझा रहे थे कि शिवली से ज्यादा क्लोज मत हो, उसे संभालने के लिए उसकी फैमिली है, लेकिन डैन सब कुछ छोड़ छाड़ कर उसी के केयर में लग गया था और उसके चक्कर में दोस्तों से उधार भी लेता जा रहा था। यहाँ पर मैं डैन के दोस्तों को गलत नहीं कह सकता, क्योंकि उनकी जितनी हैसियत थी उन्होंने अपनी तरफ से हर टाइम मदद करी थी, लेकिन अब उन्हें भी थोड़ा प्रैक्टिकल होना पड़ रहा था क्योंकि वो भी घर से दूर काम करने के लिए आए थे तो उन्हें लिमिटेड पैसे ही मिलते थे। शिवली की बॉडी में अब काफी बदलाव आने लगे थे, तो उसे आईसीयू से निकाल कर नॉर्मल बेड पर शिफ्ट कर दिया जाता है और थोड़ा फ्रेंडली माहौल बनाने के लिए उसके आसपास फैमिली की फोटोज लगा दी जाती हैं। थोड़ी देर बाद डैन वहां आता है तो वो भी अपनी एक फोटो लगा देता है, इस उम्मीद में कि शायद शिवली उसे भी देखना चाहेगी। अब हम देखते हैं कि होटल का मेन मैनेजर डैन को डांट रहा होता है क्योंकि पिछले कुछ दिनों से उसने काफी छुट्टियां ले ली थी और काम भी ढंग से नहीं कर रहा था, लेकिन उसे आखिरी बार वार्निंग देकर जाने देता है। डैन का बॉस जो उसे सुपरवाइज करता था वो भले ही उसे कितना भी डांटता था, लेकिन उस टाइम वो उसे समझाता है कि अब बस कोई और गलती मत करना और कैसे भी करके एक महीना निकाल लो, नहीं तो अगर इस होटल से निकाले गए तो फिर कहीं और फाइव स्टार होटल में जॉब नहीं मिलने वाली। डैन पूरी कोशिश कर रहा होता है अपने काम को अच्छे से करने की, लेकिन एक दिन होटल में डैन से किसी की लड़ाई हो जाती है जिसकी वजह से उसे होटल से निकाल दिया जाता है। हम देखते हैं कि अब डैन से मिलने के लिए उसकी माँ आती है क्योंकि डैन को होटल से निकाल दिया गया था तो उसका लेटर उसके घर पर ही आया था और जब उसकी माँ लेटर लेकर उससे मिलने आई तो शायद उन्हें सारी बातें पता चली, तो वो उससे हॉस्पिटल के बाहर ही मिलने आ गई थी। माँ के मन में ये जानने की इच्छा थी कि आखिर उसका बेटा एक लड़की के लिए इतनी परेशानियां क्यों उठा रहा है कि उसे अपने करियर की भी फिक्र नहीं है, तो वो उस लड़की से मिलने की इच्छा रखती हैं।
डैन की माँ जब शिवली की माँ से मिलती हैं तो उन्हें देखकर कहती हैं कि जो आप कर रही हैं वो बिल्कुल भी आसान नहीं है। अगर मैं आपकी जगह होती तो मुझे नहीं लगता कि मुझसे ये हो पाता। शिवली की माँ कहती हैं कि कभी कभी मैं टूट जाती हूँ, लेकिन फिर लगता है कि अगर मैं ही कमजोर पड़ गई तो कैसे चलेगा, और डैन मेरे लिए एक पिलर की तरह काम करता है। डैन की माँ कहती है कि बच्चे माँ बाप के लिए पिलर ही होते हैं, लेकिन जब बड़े हो जाते हैं तो अपनी मनमानी करते हैं और हमारी जिंदगी ये सोचते सोचते निकल जाती है कि हम कहीं उन्हें खो ना दें। डैन की माँ से मिलने के बाद शिवली की माँ को यह एहसास होता है कि शायद वो कुछ ज्यादा ही सेल्फिश बन गई हैं और उन्हें ये ख्याल ही नहीं आया कि डैन की भी लाइफ है और अपना करियर है। इसलिए वो डैन से कहती हैं कि तुम यहाँ से चले जाओ और अपनी लाइफ के बारे में सोचो और फ्यूचर पर ध्यान दो। डैन उनकी बातों को मानते हुए वहां से निकल जाता है और अपनी जिंदगी को सुधारने के लिए वो अपने सुपरवाइजर के रिकमेंडेशन पर एक होटल में जाकर एज ए मैनेजर की पोस्ट पर जॉब करने लग जाता है। धीरे धीरे समय बीतता जाता है और डैन अब अपनी लाइफ को लेकर सीरियस होता जाता है और वहां पर अच्छे से मन लगाकर काम कर रहा होता है। पर कहीं ना कहीं उसके मन में शिवली से दूर जाने का दुख भी था और उसके ख्यालों में उसकी ही चिंता लगी रहती थी, इसीलिए वो हमेशा उसकी माँ से बात करके उसका हाल चाल लिया करता था। एक दिन डैन को पता चलता है कि शिवली की हालत फिर से बिगड़ती जा रही है और उसे फिर से आईसीयू में एडमिट करना पड़ा है और अब उसे अटैक्स भी आते रहते हैं, जिसकी वजह से अब उसे बांध कर रखना पड़ता है। डैन ये सारी बातें सुनकर काफी ज्यादा हताश हो जाता है। एक तरफ शिवली के हाथ बंधे हुए थे, वहीं दूसरी तरफ डैन भी अपनी जिम्मेदारियों की रस्सी से बंधा हुआ था। अगले दिन हम देखते हैं कि डैन अपना सामान लेकर हॉस्पिटल में बैठा होता है। वो शिवली के लिए फिर से अपना सब कुछ छोड़कर उसके पास आ गया था, क्योंकि उसे एहसास हुआ था कि इस वक्त खुद के करियर से ज्यादा शिवली को उसकी ज्यादा जरूरत है। डैन जब शिवली से मिलता है तो उससे दूर जाने के लिए सॉरी कहता है और प्रॉमिस करता है कि अब कभी भी दूर नहीं जाएगा। शिवली अब भी अपनी बॉडी से कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं दे सकती थी, तो हमें बस उसकी आंखों से आंसू गिरते हुए दिखाई पड़ते हैं, जिससे कि ये फील होता है कि डैन के जाने से उसे भी फर्क पड़ा था। अब डैन का दोस्त उससे मिलता है और उसे अपने घर की चाबी दे देता है ताकि वो वहां पर रह सके। इसीलिए मैंने पहले कहा था कि हम उसके दोस्त को ब्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि जितनी मदद वो कर सकता था वो हमेशा करता था। डैन के आने के बाद शिवली का जो चिड़चिड़ापन था वो कम हो गया था और अब उसे किसी तरह के अटैक्स भी नहीं आते थे, तो उसकी फैमिली उसे घर ले आती है। शिवली की माँ शिवली को हमेशा सुबह टहलाने के लिए ले जाती थी और कभी-कभी डैन भी उसे बाहर की दुनिया से रूबरू कराने के लिए ले जाया करता था। एक दिन डैन शिवली से वही सवाल पूछता है कि जब तुम उस रात छत से गिरी थी तो उससे पहले तुमने ये क्यों पूछा था कि डैन कहाँ है। डैन को पता था कि शिवली जवाब नहीं दे सकती है, लेकिन तभी शिवली हकलाते हुए अंदर से हिम्मत जुटाकर डैन का नाम लेती है। शिवली डैन से शायद कहना तो बहुत कुछ चाहती थी, लेकिन हालात के चलते बस मुंह से डैन शब्द ही निकल पाता है, जिसे सुनकर डैन काफी इमोशनल हो जाता है क्योंकि वो कुछ भी नहीं कर सकता था।
अगले दिन हम देखते हैं कि डैन जब सोकर उठता है तो उसके फोन पर शिवली की माँ के मिस कॉल्स पड़े होते हैं। डैन जब शिवली के घर जाता है तो वहाँ काफी भीड़ लगी होती है और हर किसी के चेहरे पर दुख ही नजर आ रहा होता है। जब आप ये मूवी देखोगे तो इस टाइम पर शायद आपको अपनी आंखों से धुंधला दिखने लग जाए, क्योंकि ये सीन ऐसा है कि आपके आंसू रुक नहीं पाएंगे। जब डैन शिवली के रूम में जाता है तो वो देखता है कि शिवली की सांसें चलना अब बंद हो गई थी। शिवली की बहन बताती है कि रात में दीदी को अचानक से अटैक्स आने लगे और फिर लंग्स फेल हो जाने की वजह से आधे घंटे बाद दीदी चली गई। डैन शिवली के बगल में बैठा होता है और उस वक्त उसके आंखों में आंसू के अलावा और कुछ भी नहीं होता, जिसके लिए अब तक वो सब कुछ करते आ रहा था, आज उसी ने अचानक से उसका साथ छोड़ दिया था और इस दुनिया से जाने से पहले अब भी शिवली के आखिरी शब्द में उसका नाम ही था। अब हमें कुछ समय बाद का सीन दिखाया जाता है जहां हम देखते हैं कि डैन एक होटल में ऐसे शेफ का काम कर रहा होता है। कुछ देर बाद वो फोन देखता है तो शिवली की माँ के कॉल्स आई होती हैं। वो जब माँ से मिलने के लिए जाता है तो उसे पता चलता है कि वो लोग अब इस घर को छोड़कर अपने होम टाउन शिफ्ट हो रहे हैं, क्योंकि अब यहाँ पर सब कुछ अकेला सा लगता था। माँ के पूछने पर डैन बताता है कि शिवली के जाने के बाद जिस होटल ने मुझे निकाला था उन्होंने मुझे फिर से रख लिया और अब मैं वहीं पर एज ए शेफ काम करता हूँ और आपने जो कहा था करियर पर ध्यान देने के लिए अब मैं वही कर रहा हूँ। माँ कहती है कि अब मैं जाना तो चाहती हूँ, लेकिन जो शिवली का पेड़ है उसे छोड़ना नहीं चाहती। अगले पल में हम देखते हैं कि डैन शिवली के फूल के पेड़ को एक ट्रॉली में रखकर याद के तौर पर वहां से ले जा रहा होता है और फिर इसी थोड़ी सी सैड एंडिंग के बाद मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये एक ऐसी प्यार की कहानी है जिसकी कोई शुरुआत ही नहीं है, बस एक एहसास था जिसे हम फील ही कर सकते हैं। ये मूवी किसी की लव स्टोरी के बारे में नहीं है, लेकिन एक बहुत ही खूबसूरत स्टोरी है जो हमें प्यार शब्द का मतलब समझाती है। प्यार के चक्कर में अक्सर लोग बर्बाद ही होते हैं, लेकिन इसमें दिखाया गया है कि एक इंसान जिसे ना अपनी फिक्र थी ना किसी और की, वो इंसान अब हर किसी की अहमियत को समझने लगा था और उसके प्यार ने ही उसे एक मैच्योर इंसान बना डाला था जो कि लाइफ में कुछ कर भी रहा था। इसे हम प्यार कहें भी या नहीं ये भी हम समझ नहीं सकते, क्योंकि पूरी मूवी में आई लव यू या प्यार शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया, लेकिन फिर भी उसकी इंपॉर्टेंस बता दी गई कि जरूरी नहीं कि हमेशा प्यार का इजहार करके ही प्यार होता हो, हो सकता है कि किसी के साथ रहकर उसका साथ देना ही प्यार होता हो। हम अक्सर कहते हैं कि जो मुसीबत में काम आए वही सच्चा दोस्त या इंसान होता है, तो यहीं पर क्लियर हो जाता है कि डैन एक सच्चा इंसान था जो शिवली के बुरे टाइम पर भी उसके साथ खड़ा था, बिना ये सोचे कि उसके लाइफ में क्या खराब हो रहा है। लेकिन उसे ये भी यकीन था कि अगर वो चाहे तो अपनी लाइफ बना भी लेगा। डैन को कभी भी ये चाहत नहीं थी कि जितनी केयर वो शिवली की कर रहा है उसे शिवली से वापस वैसे ही केयर मिलेगी, और शायद इसे ही अनकंडीशनल लव कहते हैं।
आपके मन में ये ख्याल जरूर आया होगा कि इस मूवी का नाम October क्यों रखा गया। तो आपको मैं बता दूं कि जो लड़की के कैरेक्टर का जो शिवली नाम है, उस नाम का एक फूल होता है जो कि October के टाइम ही होता है, जिसे हम जैस्मीन भी कहते हैं, जिसकी लाइफ बहुत कम होती है। तो जो ये फूल हैं उनकी इस मूवी में बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि ये शिवली के कैरेक्टर को दर्शाते हैं। ये फूल कुछ टाइम के लिए ही खिलते हैं और चारों ओर खुशबू और पॉजिटिविटी फैला देते हैं और थोड़े टाइम बाद फिर मुरझा जाते हैं। तो जो फूल का नेचर है वही शिवली के नेचर को दर्शाता है। उसने डैन की लाइफ पॉजिटिव वे में बदल कर रख दी और फिर वो चली गई। यही सब जो छोटी छोटी डिटेल होती हैं वही फिल्म को काफी अच्छा बनाती हैं। जो सवाल डैन के मन में था कि शिवली ने एक्सीडेंट के पहले उसने उसके बारे में क्यों पूछा था, उस सवाल का जवाब क्लियर तरीके से कहीं भी नहीं बताया गया है। यहाँ हम मान सकते हैं कि जब पार्टी होती है तो अगर कोई एक दोस्त नहीं आता है तो कोई ना कोई उसके बारे में पूछता ही है, तो शायद शिवली ने भी ऐसे ही उसके बारे में पूछा होगा, या फिर ये भी हो सकता है कि शिवली डैन को पसंद करती थी। यही बात डैन के दिमाग में भी घूमने लगी थी कि उसने ऐसा क्यों पूछा था, और हम ऑडियंस की तरह उसके मन में भी ये बात चलने लगी थी कि कहीं शिवली उसे पसंद तो नहीं करती थी। शायद मूवी के एंड तक शिवली डैन को पसंद करने भी लगी थी, लेकिन तब तक उसकी जिंदगी ने उसका साथ छोड़ दिया था। इस मूवी के इमोशंस बिना कोई आवाज किए सीधा आपके दिल तक उतर जाएंगे और जब मूवी एंड होगी तो कुछ समय आपको ऐसा फील होगा कि आपसे जुड़ा कोई अलग हुआ है और आप खुद को डैन की जगह फील कर रहे होंगे। Varun Dhawan की एक्टिंग की जब बात की जाती है तो काफी हद तक लोग यही कहते हैं कि उसकी एक्टिंग कितनी बेकार है, वो एक्टिंग नहीं बल्कि ओवर एक्टिंग करता है। लेकिन जब आप इस मूवी को देखेंगे तो वरुण की एक्टिंग को लेकर जो आपकी धारणा है वो पूरी तरह से बदल जाएगी, क्योंकि इस मूवी में उन्होंने अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दी है, ठीक वैसे ही जैसे 2015 में आई बदलापुर मूवी में दी थी। अब ये कमेंट आप ध्यान से पढ़िएगा और समझिए कि हम जिसे इतना ट्रोल करते हैं, जिसका मजाक बनाते हैं, वो सारी चीजें हम ही लोग की वजह से कलाकार करते हैं, क्योंकि ऑडियंस ही है जिसके लिए लोग अपना कंटेंट बनाते हैं। तो जब ऑडियंस ही जुड़वा टू या कुली नंबर वन जैसी मसाला मूवीज देखना पसंद करती है तो फिर कोई क्यों ही अच्छी मूवीज बनाकर अपने पैसे डुबाएगा। तो सिंपल सी बात यही है कि किसी को ट्रोल करने या कमेंट में जाकर गाली देने से बेहतर है कि आप डिमांड करें अच्छे कंटेंट की और अच्छी स्क्रिप्ट और एक्टिंग वाली मूवीज को ही सराहें, जिससे कि आने वाले समय में हमें इस तरह की और भी अच्छी मूवीज देखने को मिल सकें। वहीं हम बात करें बिनीता सांधू की, जिन्होंने शिवली के किरदार को निभाया है, उन्होंने भी अपनी एक्टिंग से सबका दिल जीता है और बॉलीवुड में ये उनकी पहली फिल्म थी और हाल ही में आई फिल्म सरदार उधम सिंह में वो आपको देखने को मिल जाएंगी। वहीं डायरेक्टर और राइटर दोनों ही अपने काम को लेकर काफी जाने जाते हैं और उनके काम की काफी तारीफ की जाती है, क्योंकि उन्होंने बॉलीवुड को बहुत सी अच्छी मूवीज दी हैं जिनकी वजह से बॉलीवुड की थोड़ी बहुत इज्जत बच जाती है।
जिन लोगों को हाल ही में आई मूवी शिद्दत पसंद आई है उनको मैं ये मूवी देखने को रिकमेंड जरूर करूंगा, क्योंकि इस फिल्म में सही मायने में दिखाया गया है कि एक तरफा प्यार क्या होता है और उसके लिए आप क्या कर सकते हैं। हाँ, ये भी है कि एक तरफा प्यार जब बेपनाह प्यार में बदल जाता है तो खुद की भी फिक्र नहीं होती, लेकिन जिस तरह से इस चीज को इस मूवी में दिखाया गया है वो शिद्दत से काफी अलग है और बहुत ही सही है। तो अगर आपको सच्चे प्यार का असली मतलब समझना है तो इस मूवी को जरूर देखिएगा। ये आपको Amazon Prime पर देखने को मिल जाएगी और मुझे यकीन है कि आपको जरूर पसंद आएगी। शुरू में थोड़ी सी बोरियत हो सकती है, लेकिन अगर आप मूवी से कनेक्ट हो गए तो एंड में आपके आंखों में आंसू जरूर होंगे। तो ये था एक्सप्लेनेशन October Movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय और नमस्ते।